नवश्कार ग्यूस बीके में आपका स्वागत हैं मैं हूँ अदी बनाथ जन्पत जालाउन में एक छात्रा की गला दबा कर हत्या करने वाले आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है इस मामले में हैरान कर देने वाली बात ये थी कि छात्रा का हत्यारा कोई और नहीं बलकि रिष्टे में मामा निकला जिसने अपने दोस्त के साथ मिलकर इस घटना को अंजाम दिया आपको बता दे कि रामपुरा थहना छेत्र के ग्राम मडीपुरा गाओं के पास एक नाले में बीती 13 अपरेल को एक यूविती की लाश मिली थी जो 11 अपरेल को यह कहकर घर से निकली थी कि वेब पेपर देने जा रही है लेकिन वे वापस घर नहीं आए पुलिस ने इस हत्या कांट के खुलासे के लिए सर्विस लाउंस टीम की मदद भी ली जिसमें दो लोगों के नाम सामने प्रिकाश में आये है हत्या का खुलासा करते हुए एसपी अमरेंदर प्रिसाद सिंग ने बताया कि हत्या बेवफाई की वज़े सी की गई है जिसमें छात्रा के रिष्टे में लगने वाले मामा लक्षमण के साथ छात्रा नीरच कुमारी से संबन थे और उससे फोन पर बात होती थी जब जब जबारे में छात्रा के परीजनों को जानकारी हुई तो उसे वापस कानपूर देहात भीज दिया था उसके बाद लक्षमण उससे दूर हो गया था लेकिन इसी बीच लड़की की गाउं के दूसरे लड़के से बात होने लगी इसकी जानकारी लक्षमण को हुई तो उसने नाराजगी जाहर की जिसके बाद लक्षमण ने अपने साथी और रही या निवासी अजय के साथ मिलकर प्लानिंग की और उस लड़की को बहाने से बुलाया जहां दोनों के बीच विवाद हुआ और विवाद में लड़की ने अपने मुबाइल की सिम तोड़ दी बाद में गुस्से में आकर लक्षमण ने लड़की की गला दबा कर हत्या कर दी एसपी ने बताये कि लड़की के शफ के पास उसके कपड़े और टूटी सिम भी मिरी थी उन्होंने बताये कि प्रेम प्रसंग और लड़की की बेवफाई के कारण ही लक्षमण ने हत्या की है और इसमें अजय केवल प्लानिंग में शामिल था जिस कारण उसे भी गरफतार किया है पहले जो पकरा गया है लक्षमण वो इसका पुरू प्रेमी था वो इसी के चाचा का साला है और उसी परिवार में रह करके परहाई लिखाई किया है तो एक ही घर में एक ही परिवार में रहते थे निकट के रिस्तेदार भी हैं लेकिन इनके बीच उम्र की वज़ा से एक प्रेम का संबन्द हो गया था जब घरवादों को पता लगा तो लश्मन को इन लोगों ने दूर भेज दिया था वहां से हटा दिया था लेकिन फिर भी लश्मन इससे संपर्क में था इस भी जब लश्मन दूर रहने लगा तो गौंका ही एक और लरका है उससे इसकी बात बात होने लगी थी और इस बात की जब जानकारी लश्मन को मिली है तो नाराजगी में उसनी ये कदम इखाया थाया में तो मतलब लश्मन ही है मेंली एस्ट्रैगिलेट तो उसी ने किया है उसके दुपट्रस से गला कस के उसकी हत्या किया है अरूपी का साथ देने वाले यूवक को भी गिरफतार कर लिया है वहीं आरूपी ने बताया कि छात्रा उसे बदनाम कर रही थी जिस वजह से उसकी हत्या की है किस तरह से बदनाम कर रही थी इसको मतलब एक अंड के पहले पकड़ा भी था मेरी बदनामी मेरी बहन की भी बदनामी सब रिस्तेदारों की इसमें बदनामी की बात है इसलिए मैंने प्लानिंग बना के मार दिया हत्या का सारे वो गला दबा के मारा न्यूस बीके के लिए दुर्गेश के साथ प्रणव शुकला की रिपोर्ट